वेलकम टो माई यूटूब चालना कटार सिंग क्लासिज हम इस वीडियो में क्लास नाइन मैंस की थियोरम एट पॉइंट और स्टेडी करेंगे क्या लिखा हुआ है देखते हैं थियोरम के बारे में और इसका प्रूफ भी करेंगे इना पैल्लोग्राम अपोजिट अंगल सा पैड लोग्राम फैड ले लो ग्राम माने ने यहां प्रूफ करना है अपोजिट अंगल इक्वल है तो आपोजिट अंगल पराबर दिखाना है और एंगल इसमें करेंगे हम construction क्या करेंगे construction उस construction में क्या करेंगे हम सुलो मैं join कर देता हूँ जोईन कर दिया है जब मैंने इसे मेरे पर पता क्या प्रूव हो जाएगा वी बरावर आंगल हमें प्रूव पहले करता है आप देखो जैसी मैंने कर दिया आप देखो दो ट्रैंगल दिख गयोंगे आपको क्यों तो गया यह वाला A, D, C ठीक, और एक हो गया कौन सा वाला, दूसरा वाला उसका नाम है A, B, C एक उपर वाला और एक नीचे वाला इन दोनों करूँगा मैं कौन मुरेंट तो क्या नाम में बताना प्रूफ स्टार्ट हो रहा है इन ट्राइंगल उपर वाले का नाम क्या है A, D, C और नीचे वाले का नाम क्या है ट्राइंगल A, B, C, उल्टान रिखो अगर यह A, D, C है तो यह होगा यहाँसे C, B, E A, D, C होगा C, B क्योंकि अगर एक से घूम रहा है तो यह वाला ऐसे घूमेगा ठीक है क्योंकि प्रहें यहां प्रहें एंग्यल सी के बराबर हो गयेगा के इस सक्षा कि सेकंट पार्ट यह होगा सेकंट फार्ट मेरा जब यह पंड दे रख तो इसके अपॉस्ट अपॉसित अपार इसके परापर नहीं होंगी बस तो यह कि अगला एड़ाबर क्या होगा प्यूंकि है अब एक बात और देखो यह आपसर करो अगर मैं नाम वही लिखता ना A B C तो गड़बड होता देखो A D के साथ क्या चलता फिर A B चलता मगर A D के साथ को ना देखो B C इसलिए नाम को भी ठीक से लिखना सीख लो कैसे लिखते हैं अगर इधर से इधर गए हैं इस तरह से इधर से इधर घुमेंगे विल्टी तरफ से ठेक है अब यह कौन सी प्रोपर्टी तीनों साइड लिए टिपल एस इससे दोना ट्राइंगल क्या हो जाएंगे करो जाते त्राइंगल why क्यों यह क्यी चाँ लिघ और जाएंगल लिख दो एकी के हैं इससे बने मुझे अधी वर्याबर क्यों अब मुझे प्रूफ करना है यह तो होगया अब मुझे प्रूफ करना है एंगल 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 और लिख़ना है उससे underestimate करूँ मैं उसके लिए और यह गीवन इवन सब सेम रहेगा इसे मैं दुपाने लिखूँगा तो हम मैं कैसे जोइन करूंगा ऐसे आप डाल देने बस जोइन बीडी आपने जोइन किया तो फिर देखो दो ट्राइंगल बन गए एक उपर वाला एक नीचे वाला एक तो बनके डी सीबी और नीचे कौन सा बना है नीचे बना है एडी बी तो लिख दो प्रूफ कर रहा हूं सीधा क्या नाम है उपर वालेगा डी सीबी ट्राइंगल डी सी बी और इस वाले का नाम क्या है अब देखो डी सीबी अब देखो कैसे घुमेगा यहां से घुमेगा वाले अंगल इसके बी एडी अब इसमें तीन पर्ट बराबर दिखा दो एक तो आपको दिख रहा होगा कि यह डी भी कॉमन है ब्लू में भी और रैड में भी है तो लिख दो गे डी भी बराबर डी वी क्या यह गिवन है गिवन के लिए गिवन नहीं यह तो पॉमन है दीसरा क्या होगा सुनो यह भी भराबर निहोंगी यह भी पराबर क किस अए डी- डीके एप Ist तक एक दो यह यह भी और बी-समे है टीक है तो यह Öz 것을 कौन सा है यह भी अपोजिट साइड से प्राइड लोग रहांगी, अपोजिट, ओर ठीक, अब मुझे एक बाप बताओ, चलो, यह इस के बराबर, यह इस के बराबर, यह कॉमर, तो ट्राइंगल के तीन साइड बराबर ना गई, तो कौन से प्रावड़ी लगई, S, S, इससे दोना ट् लेख दो, by C, B, C, T, angle A, बराबर, angle C, hands, proved, बलो ठीक, तो हमारी यह वाली थियोरम, नहीं थियोरम नॉम्बर कौन सी थी, 8.4, यह भी हो चुकिया, और यह सारी थियोरम, कोश्चोरम में यूज होंगी, इन्हें याद भी गड़े न, क्या statement है, अगर पैल्लोग्रम में तो opposite angle के होंगे, बराबर होंगे, और अगर कुछ भी डाउट हो, तो इस chapter 8 की introduction वीडियो में, इन सबकी पैल्लोग्रम, rhombus, rectangle, सबकी property, और सबको बार डीटेल हैं मैंने बता रखा है, उससे जरूर देख लेना, तब भी आपको chapter 8 ठीके समझ में आएगा, तो इस वीडियो में